हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं TechnicalHindi Guruji. फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट ऑफिशियल अपडेट आपके लिए है। जी हाँ फ्रेंड्स, पंजाब के जो छात्र हैं उनकी tentative provisional merit list release की गई है। अगर मैं इसके रजिस्ट्रेशन की बात करूँ एमबीबीएस बीडीएस के, तो इसके रजिस्ट्रेशन जो है वो 18 नवंबर से लेकर के 28 नवंबर 2021 तक इसके रजिस्ट्रेशन हुए थे, जो कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं। और जिन छात्रों ने रजिस्ट्रेशन किया है उन छात्रों की जो टेंटेटिव मेरिट लिस्ट है वो रिलीज हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर, ठीक है। मैं इसको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, जाकर के टेलीग्राम पर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आपको ये लिस्ट मिल जाएंगी। ओपन कैटेगरी की बात करूँ तो ओपन कैटेगरी की लिस्ट आप देख सकते हैं, ये ओपन कैटेगरी की लिस्ट है। और जिन जिन छात्रों का इस लिस्ट में नाम है प्लीज़ एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और कैटेगरी 12, कैटेगरी 13, 14, 15, इस तरह से आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग इस लिस्ट को आप देख सकते हो। लिस्ट को डाउनलोड करके आप देख सकते हो कि आपका नाम इस लिस्ट में है या फिर नहीं है, ठीक है। अगर मैं फ्रेंड्स बात करूं यहाँ पर कि जिन छात्रों का नाम इस लिस्ट में नहीं है तो क्या करना चाहिए, तो देखिएगा फ्रेंड्स, करना कुछ नहीं है, आप लोगों को परेशान होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है यहाँ पर, क्योंकि आने वाला जब सेकंड राउंड होगा तो वहाँ पर भी आपको मौका मिलेगा। ऑल इंडिया कोटा की जो काउंसलिंग होगी वहाँ पर भी आपको मौका दिया जाएगा। अब देखिएगा, जिन छात्रों का नाम इस लिस्ट में दिया गया है वो छात्र एक टेंटेटिव प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है, वही छात्र जो है देखिएगा आपने रजिस्ट्रेशन वगैरह किए थे, रजिस्ट्रेशन के बाद जिन जिन छात्रों ने रजिस्ट्रेशन किया था जो एलिजिबल पाया गया उनका नाम इस लिस्ट में दिया गया होगा प्रोविजनल टेंटेटिव मेरिट लिस्ट में, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आगे का प्रोसेस जो भी रहेगा यहाँ पर मैं आपको वेबसाइट पर इन्फॉर्म करता रहूँगा, सो that आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे हमारी हर नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मैं आपकी काउंसलिंग की पूरी इन्फॉर्मेशन करूँगा। और मैं बात करूं यहाँ पर फ्रेंड्स कट ऑफ की लेकर के कि प्रीवियस ईयर में क्या कट ऑफ गई थी एमबीबीएस के लिए, तो मैंने यहाँ पर ऑफिशियल कट ऑफ ओपन कर लिया, आप देख सकते हैं cut off, final cut off NEET 2020 MBBS course. यहाँ से आप देख सकते हैं आदेश मेडिकल कॉलेज जो कि फ्रेंड्स एमबीबीएस के लिए गवर्नमेंट कोटा, यहाँ से 475 मार्क्स पर इस छात्र को कॉलेज मिला था मिनिमम मार्क्स पर, ठीक है। उसके बाद गवर्नमेंट कोटा बीसी के लिए यहाँ पर आदेश मेडिकल कॉलेज 268 पर ये मार्क कॉलेज मिला था। तो आप देख सकते हैं मैनेजमेंट कोटा के लिए 131 पर ये कॉलेज दिया गया था, 131 पर गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पर एससी के कैंडिडेट को यहाँ पर मिला था। तो आप देख सकते हैं अगर आपका नाम इस लिस्ट में नहीं है तो आप इस चीज़ के लिए परेशान ना हो कि भाई हमारा नाम तो इस लिस्ट में है ही नहीं तो हमको क्या करना चाहिए। तो आपके लिए परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट राउंड जब होगा, ठीक है, और ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग भी अभी स्टार्ट नहीं हुई है, तो ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग जब स्टार्ट होगी तो वहाँ पर आपको कॉलेज लेने का मौका दिया जाएगा। उसके बाद मैं बात करूँ फ्रेंड्स बीडीएस के लिए कि बीडीएस में कौन कौन से छात्रों के लिए कितने कितने मार्क्स पर कॉलेज दिए गए थे, तो आप देख सकते हैं एडीआई एन आर भटिंडा, यहाँ पर बीडीएस के लिए गवर्नमेंट कोटा में बीसी के लिए 121 पर कॉलेज अलॉट किया गया था। 105 मार्क्स पर आप देख सकते हैं मैनेजमेंट कोटा में बीडीएस के लिए सीट मिली थी।
आप ये देख सकते हैं पूरा यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। मैं टेलीग्राम पर इसकी वेबसाइट की लिंक शेयर कर दूंगा। इस वेबसाइट की लिंक शेयर करने के बाद इस वेबसाइट की जो भी इन्फॉर्मेशन है आप यहाँ से देख सकते हो। नीचे जो यहाँ पर दी गई है वो कट ऑफ मार्क्स दी, कट ऑफ दी गई है एमबीबीएस बीडीएस की। यहाँ से कब से कब तक रजिस्ट्रेशन हुई थी ये वो दिया गया है। साथ ही अपनी कैटेगरी की जो provisional tentative provisional merit list Punjab द्वारा रिलीज की गई थी, ये ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो Baba Farid university health science Faridkot है, ठीक है। वेबसाइट है B F U H S dot A C dot in. इस वेबसाइट पर आते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंगली, जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी के अकॉर्डिंगली आप अपनी कैटेगरी टेंटेटिव मेरिट लिस्ट यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका लिस्ट में इसमें नाम है कि नहीं है। और एक बात और बताइएगा फ्रेंड्स, अगर आपने फॉर्म भरा था, रजिस्ट्रेशन किया था काउंसलिंग के लिए, अगर आपका नाम इस लिस्ट में नहीं है तो एक बार कमेंट बॉक्स में मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग बताइएगा जरूर। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। कोई क्वेरी वगैरह होती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।